Assalamualaikum this is MEENA RAEES welcome to my channel cooking with MEENA RAEES hope you all are fine safe and healthy आज हम बना रहे हैं गुलाब जामुन, वो भी ब्रेड स्लाइस के साथ, जो बहुत ही सॉफ्ट जूसी और स्पंजी बनकर तैयार होंगे और बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बनेंगे। और वो भी बेसिक इंग्रेडिएंट्स के साथ। वीडियो कंप्लीट देखिएगा ताकि रेसिपी का कोई भी पार्ट आपसे मिस ना हो जाए। I hope recipe पसंद आएगी। थम्स अप दें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो चलिए जनाब, चलते हैं रेसिपी की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर रेसिपी का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हमने शुगर सिरप प्रिपेयर करना है। इसके लिए हमने एक पॉट लिया है, इसके अंदर हमने एक से डेढ़ ग्लास पानी का ऐड किया है, इसमें बॉयल आ गया है। अब इसके अंदर हम डेढ़ कप चीनी ऐड कर रहे हैं, शुगर ऐड कर रहे हैं। चमचा चलाएंगे, चीनी को अच्छी तरह से डिज़ोल्व करना है। अच्छा, साथ ही हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं छः से सात हरी इलायची, इसको मैंने सेंटर से खोल लिया है। बड़ी अच्छी सी खुशबू आती है इससे। और साथ ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे वन टेबल स्पून लेमन जूस। ये शुगर की क्रिस्टलाइजेशन को अवॉइड करता है। अब बॉयल आने देंगे और मीडियम फ्लेम पर हमने इतनी देर इसको पकाना है कि इसकी एक तार की चाशनी तैयार हो जाए। अच्छा, अब साथ ही हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं one pinch of food colour. ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। चलिए जी, अब आ जाते हैं रेसिपी के नेक्स्ट स्टेप की तरफ। इसके लिए हमने ब्रेड ली है, मैंने स्मॉल साइज़ के आठ पीसेस लिए हैं, आठ स्लाइस लिए हैं। आप चाहें तो छः भी ले सकते हैं, आप चाहें तो इसे ज़्यादा भी कर सकते हैं। अच्छा, अब हमने नाइफ़ की मदद से कॉर्नर इसके रिमूव कर देने हैं। कॉर्नर रिमूव करने के बाद हमने इसके इस तरह से क्यूब्स कट कर लेने हैं, स्मॉल साइज़ के छोटे छोटे पीस बना लेंगे इसके। अच्छा, अब तमाम ब्रेड को हमने इसी तरह कट कर लेना है, इनके तमाम ब्रेड के इसी तरह पीस बना लेने हैं और इसको हमने चॉपराइज कर लेना है। ठीक है, लाइक कि हमने इसके ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेना है। चलिए जी, देखिए हमने इसको बिल्कुल बारीक पीस लिया है, ब्रेड क्रम्स की तरह हमने इसको बना लिया। अब इसके अंदर हमने ऐड करना है वन पिंच ऑफ इलायची powder, one pinch of baking powder. Baking soda add नहीं करिएगा, बेकिंग पाउडर ऐड करना है। अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। अच्छा जी, अब यहाँ पर हमने इसकी एक स्मूथ सी सॉफ्ट सी डो तैयार कर लेनी है। उसके लिए हमने मिल्क लिया है। अच्छा, मिल्क हमने बहुत कम क्वांटिटी में लिया है, मलाई के साथ लिया है। सारा एक साथ नहीं ऐड कर दीजिएगा, थोड़ा थोड़ा ऐड कर दीजिएगा। अगर इसके अंदर इस्तेमाल हुआ तो आठ या सात से आठ टेबल स्पून इसके अंदर मिल्क इस्तेमाल होगा। एक साथ ऐड नहीं कर देना है, थोड़ा थोड़ा ऐड करना है और उसकी अच्छी सी हमने डो तैयार कर लेनी है।
बस देखिए, अब हम इसे हाथों की मदद से बिल्कुल स्मूथ सा कर देंगे। देखिए कितना स्मूथ सा इसका डो तैयार हो गया है। अब हम इसे एक दो सेकंड का रेस्ट देते हैं, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये चाशनी भी हमारी बहुत अच्छी तरह से पक गई है, तैयार हो गई है। अब हम लास्ट पॉइंट पर इसमें ऐड करेंगे दो से तीन ड्रॉप केवड़ा एसेंस। केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर ये ऐड नहीं करना है, केवड़ा एसेंस ऐड करना है आपने। अगर ना हो तो आप रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं। इसे बड़ी अच्छी सी खुशबू आ जाती है इसके अंदर। अच्छी तरह से हिलाएंगे। अभी हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है, लेकिन हमने इसे गर्म ही रखना है। बस इसकी गैस फ्लेम ऑफ करते हैं और इसे हटा देते हैं। चलें जी, तो हमारी रेस्ट पड़ती है। अब हम इसके बॉल बनाते हैं। जितने आपको बड़ा रखना है, छोटा रखना है, साइज़ आप पे डिपेंड करता है। इतना आप इसका एक पोर्शन ले लीजिएगा और उसके गोल गोल बॉल बना लीजिएगा। उसको क्रैक ना होना चाहिए इसके अंदर, इस बात का ख्याल रखना है। छोटे बनाएं, बड़े बनाएं, ये आप पे डिपेंड करता है। चलें जी, सारे बॉल्स हमने बना लिए हैं। बस देखिए, मेक श्योर रहिएगा इसमें कहीं कोई क्रैक नहीं होना चाहिए। ये देखें, चलें जी, आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। पॉट लिया है, पॉट के अंदर हमने ऑयल लिया है। ऑयल प्री हीटेड है, लेकिन बस इस बात का ध्यान रखिएगा ऑयल का टेम्परेचर ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए, बिल्कुल स्लो होना चाहिए। अब वन बाय वन हम इसमें एक एक ऐड करेंगे। ये देखें, इस तरह होना चाहिए। ये जितना स्पेस है हम उसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर, गैस फ्लेम बिल्कुल हमने स्लो की हुई है, स्लो फ्लेम पर हमने इन्हें अच्छा सा गोल्डन सा कलर दे देना है। बस ये चमचे चलाते हुए इस पर हमने अच्छा सा गोल्डन सा कलर देना है। कलर आप पे डिपेंड करता है, ज़्यादा डार्क दें या लाइट रखें। चमचा ये देखें, अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ गया है। गैस फ्लेम ऑफ कर देते हैं और बस हम इन्हें निकाल लेते हैं। बस एक एक गुलाब जामुन हम इसमें से निकालते जाएंगे, उसको शीरे में इस तरह डिप करते जाएंगे। तमाम हमने अपने गुलाब जामुन शीरे में ऐड कर दिए हैं और कवर करते हैं। तकरीबन 10 से 15 मिनट हम इन्हें सॉक होने के लिए रख देते हैं। चलें जी, देखें अच्छी तरह से सॉक हो गए हैं हमारे गुलाब जामुन, बिल्कुल रेडी हैं। ये मेरे फर्स्ट बैच के थे, ये आपको दिख रहे होंगे, ज़रा फूले फूले से हो गए। ये मैंने अभी सेकंड बैच में डाले थे, तो 5 से 10 मिनट हम इन्हें भी रेस्ट देंगे थोड़ा सा, उसके बाद फिर हम इन्हें सर्व करेंगे। अच्छा, गुलाब जामुन हमारे रेडी हैं। ये देखें, इसका रिजल्ट मैं आपको चेक करवाती हूँ। एक मैंने इसमें से निकाला है, ये देखें कितना सॉफ्ट है, कितना मॉइस्चर है ये इसमें, और जूसी भी देखें कितना है। तो आपका जैसा दिल चाहे आप इन्हें सर्व करें। वैसे तो ये गर्मा गर्म खाए जाते हैं। I hope recipe पसंद आएगी। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मिलूंगी एक न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। जब तक के लिए टेक केयर, Allah hafiz.